नमस्कार दोस्तों, आज के रेट में अपन बात करेंगे S J V N L T D की वंस अगेन। दोस्तों आज के रेट की अगर बात की जाए तो 12 परसेंट के ऊपर का अपसाइड अभी फ़िलहाल देखने को मिल रहा है। अभी मैं लाइव रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, ग्यारह बज के चौंतीस मिनट का टाइम होते हुए नजर आ रहा है। तो आगे की क्या रणनीति अभी यहाँ पर होनी चाहिए दोस्तों S J V N L T D में, उसको इस वीडियो में डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। मैंने प्रीवियस वीडियोज़ में एक लेवल आपके साथ डिस्कस किया था दोस्तों, जो कि था 134, 134.50 का लेवल, जहाँ से छोटा मोटा सेल ऑफ आया था। मैंने ये कहा भी था आपको कि बड़ी सेलिंग यहाँ पर देखने को नहीं मिल रही है तेज़ी के कंपेयर में। जैसे ही 100 के ऊपर ब्रेकआउट दिया था, बड़ी तेज़ी देखने को मिली थी। इससे पहले ऑलमोस्ट 119, 120 के लेवल से छोटा मोटा सेल ऑफ, उसके बाद अगेन ब्रेकआउट करके दोस्तों बड़ी बाइंग देखने को मिली थी, deep breakout, deep breakout again. तो ब्रेकआउट के बाद 144 से लेकर 150 तक के टारगेट अपन ने प्रीवियस वीडियोस में डिस्कस किए थे और ऑलमोस्ट दोस्तों वो जो लेवल है अचीव हो चुके हैं। तो अभी नेक्स्ट रणनीति क्या क्या होनी चाहिए यहाँ पर, उसको डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। तो आपने देखा होगा यहाँ पर अभी भी बड़ी सेलिंग नहीं आ रही दोस्तों, जैसे कि इससे पहले छोटा मोटा सेल ऑफ आया था, वैसे ही छोटी मोटी सेलिंग देखने को मिल रही है। तो यहाँ से और मोमेंटम आ सकता है दोस्तों अपसाइड में। तो अभी जो मेजर सपोर्ट का काम करेगा वो कौन सा लेवल रहेगा, जिस लेवल को ब्रेकआउट दिया है 134, 134.50 का लेवल, और इमीडिएट सपोर्ट का काम करेगा 139, 140 का लेवल। तो अगर बड़ा सेल ऑफ नहीं आता है, जिस लेवल को ब्रेकआउट किया है इसके ऊपर ही अगर स्टॉक सस्टेन हुआ अगेन, तो अगेन यहाँ से दोस्तों जैसे कि कंसोलिडेशन के बाद छोटी मोटी सेलिंग के बाद ब्रेकआउट, तो अगेन फिर 150 के ऊपर भी ब्रेकआउट दे सकता है। तो आज की क्लोजिंग अगर 144 के ऊपर होती है तो 150 इमीडिएट टारगेट रहेगा। 150 के लेवल से सेल ऑफ आ सकता है, लेकिन बड़ी सेलिंग अगर नहीं आती है तो वैसे कंडीशन में 150 के ऊपर ब्रेकआउट के बाद यहाँ से 160 अगला टारगेट और 180 तक के भी लेवल देखने को मिल सकते हैं। तो अभी दोस्तों इसके ऊपर और अपसाइड के लिए 134 के ऊपर सस्टेन होना इम्पॉर्टेंट रहेगा। और जिस तरह से पूरा सेक्टर भाग रहा है तो और अपसाइड की संभावना यहाँ पर बनी हुई है। बाकी बाय सेल या होल्ड की कोई सलाह नहीं, वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई है। धन्यवाद।